ठीक है a and b are two vector और इनके बीच का angle theta है और ऐसे relation दिया हुआ vector में तो theta कितना होगा मैं बार बार करता हूँ कि vector बहुत ही अच्छी चीज है और यह आपको आना चाहिए a cross b is equal to a cross b is equal to का magnitude बराबर है root 3 a dot b के a dot b a dot b अपने आपने इसके लिए तो a dot b क्या होगा a cross b क्या होता है a b sin theta magnitude मांट लगा है direction भूल जाओंगा ठीक है root 3 कहां से आया condition से a dot b क्या होता है a b cos theta होता है ठीक है तो a b ने a b को ठीक है और 10 theta आ गया root 3 तो 10 theta अग़र root 3 आएगा तो root 3 अगर 10 theta आता है तो theta 60 होता है ना रटे हो ना इसको तो रट लो इसको पूरा आथ्षे सच मलब इसको रट लो झाल झाल